अ कुरति जब 20 साल पहले मैं खड़ा हुआ था ऐसा किसी ऑफिस में जाके तो मुझतर आथा कि क्या है किसी डिरेक्टर के असिस्टन ने पूछा तक क्या है इसा समझता था और शिप्रम में आपको यकिन दिलाना चाहता हूँ इस चीज़ का कि मेरे खुद के रिष्टेदारों ने भी जब मैंने उनसे इच्छा जाहरी की कि मैं आक्टर बनने चाहता हूँ तो उन्होंने भी मुझे डी-मॉरलाइज किया कि पहले शकल तो देख ले अपनी कि पाँच फूट का छोटा पतला दूबला सा आदमी काला कलूटा मुझे खुद को पता नहीं था कि इंडिस्टी में मेरा क्या हाल होगा बट एक जित थी एक जित थी और हजारों लाखों मनलब सालों साल से इंडिस्टी में सिर्फ यही चलन था कि एक्टर तो हीरो तो जो है ऐसा होता है लेकिन सब और सिचुएशन के बावजूद भी गए लेकिन एक चीज मेरे दिमाग में थी कि जो सब करने वो नहीं करना है तो अलग क्या करूँ अलग क्या होना चाहिए उसके लिए ट्रेनिंग की ज़रूरत थी जो मैंने नेशनल स्कूल ओफ ड्रामा में आके ट्रेनिंग ली तीन साल मैंने अंक्टिंग की पढ़ाई की वहाँ पे और अपनी एक क्राफ्ट के बारे में समझा के एक्चुली इस प्रस्नालिटी में अगर मैं लोगों को इंप्रेस करना चाहता हूँ उसके लिए एजुकेशन की बहुत जरूरत है या जो भी आप काम कर रहे हूं उसमें क्राफ्ट उसका एक्सपर्ट होना बहुत जरूरी होता है ऐसे ही हवा में नहीं के जैसे पहले होता था आरे यार तो तो बहुत खुबसूरत दिखता है फिल्मों में जाके काम करना शुरू कर दे ऐसा नहीं किसी चीज को बारी किसे जानना उसके लिए ट्रेनिंग की एक्सपर्ट की एक्सपिरियंस की जरूरत होती है तो मैंने उससे पहले चैलन नहीं था बिल्कुल भी हम लोग गए जैसे मैंने बताया कि आफिस में खड़ोगे भाई हम एक्टर है काम दोगे क्या तो बहुत पहले हुलिया तो देख अपना तू तो ये हर बार सुनने के लिए मिलता था और बात भी सही थी क्योंकि उससे पहले कभी कोई आपने देखा नहीं होगा कोई इतना बड़ा कोई इतनी सी प्रेसनेलिटी का पांच फोट छेंज का अदमी पतला दूबला सा, मरियल सा कि कभी ये इस तरह के लोग आक्टर भी बन सकते हैं हीरो भी बन सकते हैं स्टार भी बन सकते हैं ऐसा चलन था ही नहीं मैं confident था because of my training मैंने training ली थी और अपनी craft के बारे में बहुत अच्छे से जानता था मैं और इस चीज का सिर्फ confidence था मुझे कि आज नहीं तो कल कल नहीं तो परसो या 10 साल या 20 साल या 30 साल 30 साल के बाद number जरूर आएगा मेरा मैंने मैंने कभी भी अपने को target नहीं किया target नहीं दिया मैंने कि अगर 2 साल try करके देखता हूं उसमें अगर हो गया तो ठीक है वरना कोई दूसरा field अपना लूँगा ऐसा कभी नहीं जिस चीज का passion होता है जजबा होता है अगर आप दिल से चालो ना तो पूरी दुनिया जुख जाती है उसके उपर उसको पूरा करने के लिए पूरी काइनात काइनात एक हो जाती है कि इस आदमी की जिद के लिए जिद के जुखना पड़ेगा और पूरी दुनिया जुखती है आपकी जिद के आगे लेकिन आपको जिद्धी होना पड़ता है आपको बहुत सारे sacrifice भी करने पड़ते हैं क्योंकि ये आपने चाहा है परिक्षा देनी पड़ती है आपको जितना बड़ा इम्तहान होगा उतनी बड़ी परिक्षा भी देनी पड़ेगी आसान काम नहीं है छोटे छोटे टार्गेट बनाएंगे तो छोटे में निप्टारा हो जाएगा हमेशा आपने आपको टार्गेट बड़ा दो तो उसके लिए उसके लिए हमेशा अपने आपको अनकंफर्ट जोन में डालो कि जो पॉसिबल जो इंपॉसिबल है उसको पॉसिबल करने की शिद्दत पैशन आपके अंदर होने चाहिए वो हो जाता है आज जो दुनिया में इतने सारे एक्सपरिमेंट हुए हैं यह सिर्फ इसी बिना पर हुए हैं पागलपन के जरीये हुए हैं यह सारे एक्सपरिमेंट एक मैंने कहीं सुना था कि कि जब आप एक्सपरिमेंट करते हैं तो फैलियर भी होते हैं कई बार फैलियर होते हैं कोई एक एक्सपरिमेंट करने के लिए कोई एक चीज करने के लिए बहुत बार हमने भी जहला है बहुत बार failure हुए हम लोग लेकिन at least हमें इतने सारे failure होने से इतने तरीके पता चले कि इन तरीकों से success नहीं मिल सकती for example Edison ने जब bulb का विशकार किया तो सो बार experiment किये अपनी जिंदगी में सो बार experiment करने के बाद जब उसको पता चला कि अरे formula तो ये था bulb बनाने का तो at least उसको ये उसके साथ साथ उसको ये भी पता चला कि सो जो तरीके हैं सो तरीकों से bulb नहीं बनता ये भी पता चला उन failures में उसको जब हम लोग Mumbai आये तो हमें मालूम था हमारे पास personality नहीं है हमारे पास back नहीं है ये हमारे father, दादा, पड़ दादा तो film industry में है नहीं हमी है तो हमें क्या करना चाहिए इसलिए लोगों के बीच में घुसे रहते थे आम लोगों के बीच में घुसे रहते थे उनका experience सुनते थे उनको observe करते थे तो I think मेरे पास 15 साल तक 10 साल, 10-12 साल तक कोई काम नहीं था जैसे आपने बताया कि बहुत ही 10-10 सेकंड के रोल करके घर में आके बढ़ जा तो पूरे साल के खाली बढ़ते रहते थे हम लोग लेकिन एक चीज थी कि लोगों के बीच में रहते थे लोगों के बीच में रहने से ये एहसास हो आमें के तरह-तरह के लोग हैं लेकिन हमारी इंडिस्रे में सिर्फ एकी तरह की एक्टिंग होती है हजारों करोडों लोग हैं इस दुनिया में लेकिन एक्टिंग सिर्फ एकी तरीके से होती है हमारे हाँ तो मुझे लगा यार मैं तो ट्रेंड भी हूँ मुझसे अपनी आर्ट भी आती है और हजारों लोगों को मैं अब्जर्ब भी कर रहा हूँ तो यह तो सबसे अच्छा सूत रहे हैं यह तो इससे तो मैं बहुत कुछ कर जाओंगा तो जब यह सुथ पता चला मुझे कि अब मैं यह जो हाजारों लोगों को मैंने अब्जर्ब किया है अब जब भी मुझे कोई रोल मिलेगा उनी में से वो एक इंसान होगा उसी में वो ठाकरे बाड़ा साब ठाकरे होगा उसी में मंटो होगा उसी में गणेश गायतुंडे होगा उसी में फैजल खान होगा उसी में माजूमदार साब होगे तो इस तरह के यह कब हुआ जब मैंने लोगों को अब्जर्ब करना शुरू किया लोगों के बीच में रहे, मैं 15 साल के बाद जो मेरी लाइफ थी, जिसमें खाने तक को नहीं मिलता था, आप fortunate अपने आपको समझने लगा था, कि thank God, कि मुझे ऐसे ऐसे लोगों के बीच में मुझे रहने का मौका मिला, तो कभी भी I think मुझे लगता है कि कभी भी, जब आप struggle कर रहो होता न, वो एक मौका होता आपके पास, वो एक chance होता आपके पास, कि कैसे उस, उसमें आप अपना observation, experience, जब आपको काम मिलेगा, वो उसमें लगाएंगे आप, तो मेरी लाइफ बहुत ही, आज जब मैं सोचता हूँ कि यार ये तो बहुत ही अच्छा हुआ तो जो पंदरा, दस, बारा साल मेंने बिना काम के गुजारे, जो लोगों के बीच में रहा था, हमें आज वो काम आ रहा है मेरे, जहां ज़रा सो कोई character मिलता है, तो आदमी इ उन से, कि उनको लगता है कि यार ये तो मेरे पोडोस का या आसपास का ही ये बंदा है, मैंने देखें इस तरह के लोग, I think यही हमारी सबसे बड़ी जीत है, as an actor. अपकोस इस्टेगल में बहुत सारी चीज़े sacrifice करनी पड़ती है, क्योंकि खुझली आपको हुई है, आप ही को मिटानी पड़ेगी, यह नो, आप जो आप हैं वो आपने बनना चाहा था, और अगर disappointment आ रहे हैं, तो आप तो complain भी नहीं कर सकते, क्योंकि आप ही ने चाहा था, यह बनना. तो बस यही था कि 10-12 साल तक मैंने सोचा था, 10-12 साल जब struggle हो गए तो मेरे बहुत जादा वो भी हुआ, क्यार छोड़के चले जाते हैं, कुछ काम मिलनी रहा है, क्या हो रहा है, कुछ पता नहीं, I don't know, मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा. फिर यह होता था कि नहीं, मेरी मदर जो है न, एक लेटर लिखती थी मुझे हमेशा, तब मॉबाल लुबाई नहीं आये थे, पेजर आये थे, तो पेजर यहां पर लगा के चलते थे हम लोग. जब उनको मालूम हो जाता था, कि बंदा जो है न, थोड़ा सा फ्रस्टिशन में है, डिप्रेशन में है, क्योंकि काम नहीं मिल रहा, तो मेरी मदर मुझे एक लेटर लिखती थी, उसको लिखती थी, कि लिखने के बाद एक लास्ट में लिखती थी, कि बारा साल में कचरे के दिन भी बदलते हैं, तू तो इनसान है, तू तेरा दिन भी बदलेगा, तो उन सब चीजों को देखके, कोई एक शेर, कोई एक कोटेशन, कोई इस तरह की जो मोटिवेशन, मोटिवेट करती हैं, जो लाइन्स आपको, उनका रहना, उन पर बिलीव क करती हैं, आगे बढ़ाने के लिए, और जब खराब वक्त होता आपको, वो लाइन्स, वो पॉइम्स, वो वो सारी चीज़ा आपको संबल देती हैं, मजबूती देती हैं, ताकत देती हैं, और मैं जिस गाउं साय था, डिस्टिक मुझफरनेगर के एक छोटा सा गाउं था बढ़ाना, जब हमने शुरुआत की थी, महाँ पर जब मैं था, महाँ पर लाइट भी नहीं थी, एक गंटे के लिए रात में कभी आ गई, या एक महिने के बाद हलका सार मूँ दिखा के चलिकी, इस तरह लाइट इस तरह होती थी, वोई लैंप में पढ़ना है, लगता था, मैं जब मुंबई में आया था, तो मैं 15 दिन तो घर से बाहर ही नहीं निकला था, क्योंकि इतनी स्पीड देख रहा था मैं, कि इतनी स्पीड में तो हम चली नहीं पाएंगे, इस शहर के साथ शायद हम कनेक्ट नहीं कर पाएंगे विल्कुल भी, तो इस तरह क डर थे, लेकिन ऐसी जगा पर, ऐसी जगा पर आ गये थे, कि अब जाना भी मुश्किल था, तो मतलब वापस नहीं जा सकते थे, वापस सारे डर थे, वापस अगर चले गए, तो थेटर के जो मेरे दोस्त थे, वो बोलते, क्यों भाई, वापस आगे तुम भी, जैसे बहुत सारे लोग वापस आ रहे तो तुम भी वापस आगे, चलो लग जाओ, ठीके, गाउं में इसली नहीं जाता था अपने, कि जो पहले ही बोलते थे, वो लोग के शकल तो देख ले, फिर हार के उनके सामने चला गया, तो क्या बोलेंगे, वो तो वही बोलेंगे कि हमने तो पहले मना किया था कि मज जाओ, क्या सूरो शकल थोड़े ही थी तुमारे स्टार बनने की, आक्टर बनने की, तो ये बहुत सारे डर थे, जिसकी वज़े से मैं अपने ना तो गाउं जाता था, ना जहां से ट्रेनिंग ली थी, दिल्ली से नमा जाता था मैं, उन नहीं दुनों में मिल जाएगी, इनसान का काम होता है, I think मुझे लगता है कि मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि life ना हमेशा अपने आपको life में push करते रहो, और passion, passion के साथ, जिस भी आप काम में हो, जो भी आप काम कर रहे हैं, उसमें passion, passion के साथ लगे रहना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि passion से क्या होता है, जिस भी आप field में होते हैं, उसकी details, detailing मिलनी शुरू होती है, जैसे जब आप समंदर में देखते हैं, समंदर देखते हैं, समंदर की जब गोता मारते हैं, नीचे जाते हैं, तो आपको एक धीरे-धीरे बहुत कुछ दिखाये दिना शुर ऐसी आपका भी field है, कोई हर field ऐसे ही होता है, उसमें असीम संभावना होती हैं, इतनी possibilities होती हैं, कि I think दुनिया का हर काम में इतनी possible, सिर्फ अगर एक दरजी है, पैंट सीता है, एक हजार तरीकी के पैंट सी सकता है, अगर वो चाहे तो, अगर उसने नहीं चाहा तो जो train चला रहा है, वो सीता जाएगा, ठीकर अगर उसने चाह लिया, कि मैं ऐसा कुछ, मैं ऐसा कुछ करता हूँ, तो एक हजार तरीकी के पैंट उसी में, एक हजार तरीकी किसी देगा वो पैंट, ऐसे हर फील्ड में possibilities बहुत होती है, और एक perfection होता है, for example, जैसे हम लोग, हम लोग उने training इसलिए लिए कि perfection आजाए अपने काम में, जैसे, एक मैंने example सुना था कि, ये छोड़ी चीज़े बहुत कामाती है, उनको सुनना बहुत जरूरी होता है, इनसान के लिए, बताते हैं कि एक बहुत बड़े, पता निये सच है, जूट है, मुझे इतना जाद नहीं मालूं, बट कोई बहुत बड़े इनसान हुए, लेकिन वो पहले मोची थे, जूता सीते थे, ले वहां से कभी फटता नहीं था, बले दूसरी जगा से फट जाए, लेकिन वहां से नहीं फटता था, क्योंकि उसका पैशन था, जूता सीना, काम भले ही वो है, लेकिन उस काम में भी उनका पैशन है, तो इसी वज़े से उतने पॉपुलर होते चले गए, क्यार, जूता यह दिया वहां पे, जिन्देगी पर वहां से जूता नहीं फटेगा, तो छोटी-छोटी चीजों में, यह जो परफेक्शन, पैशन, यह सारी चीजों तो यह आपका आगे बढ़ाती है, बहुत आगे ले जाती है, लेकिन उसके वही है, कुछ चीजों का होना बाकिए बह इपनी करता हूँ, मेरे सामने आज तक मेरी, मेरे सामने लकीली कोई चीज नहीं हुई, कि मैं लकीली यहां तक पहुँच गया, आज जो आप प्रोमो देख रहे थे, जो क्लिपिंग्स देख रहे थे मेरी, मैं लकीली नहीं पहुँचा हूँ यहां पे, मैंने उसके लिए मैंने उसके लिए नॉलिज इकठी की है मैंने उसके लिए ट्रेनिंग ली है